नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल वैदिक एस्ट्रोलॉजी पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे स्कॉर्पियो एसेंडेंट यानी स्कॉर्पियो लगन और स्कॉर्पियो राशि के अनुसार भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। स्कॉर्पियो लगन और राशि के लिए अगस्त 2019 का महीना कैसा रहेगा? तो अगस्त 2019 का जो ट्रांजिट है उसके अनुसार आपको इस वीडियो में फलादेश बताया जाएगा। उससे पहले अगर आपका यहाँ पे आठ नंबर लिखा है फ़र्स्ट हाउस में तो आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं। विशेष रूप से लगन के अनुसार जो प्रेडिक्शन होगी, लगन के अनुसार जो प्रेडिक्शन की जाती है वो ज़्यादा सटीक कहीं ना कहीं रहती है राशि की तुलना में। तो यहाँ पर अगर आपका आठ नंबर लिखा है या फिर आपकी जो है राशि भी है, वृश्चिक राशि है अगर आपकी, तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। बट आपके ऊपर जो जो इसके रिजल्ट बताए जाएंगे, जो आपको फलादेश बताया जाएगा, वो आपके वृश्चिक लगन पे ज़्यादा प्रभावी रहेगा। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं इसमें। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं जो परिवर्तन हो रहा है अगस्त 2019 के दौरान। सूर्य की बात करें तो सूर्य 17 जुलाई से 17 अगस्त तक कर्क में रहने वाले हैं। उसके बाद 17 अगस्त से 17 सितंबर तक सिंह राशि में रहेंगे। मंगल 9 अगस्त से 25 सितंबर तक सिंह राशि में रहेंगे। बुध 30 जुलाई से 3 अगस्त तक मिथुन में रहेंगे। उसके बाद 3 अगस्त से 26 अगस्त तक वो कर्क में चले जाएंगे। शुक्र की बात करें तो शुक्र 23 जुलाई से 23 जुलाई से 16 अगस्त तक कर्क में रहेंगे और फिर वो 16 अगस्त के बाद यानी 16 अगस्त से 10 सितंबर तक सिंह राशि में चले जाएंगे। इसके अलावा गुरु वृश्चिक में रहेंगे, शनि रहेंगे धनु में, राहु रहेंगे मिथुन में और केतु रहेंगे धनु में। तो यहाँ पर अब हम इस वीडियो में जो डिस्कस करेंगे वो आपके प्रत्येक हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट और उनके जो दूसरे हाउसेस से जो संबंध बन रहे हैं उसके अनुसार और जो एस्पेक्ट है, जो दृष्टियां हैं उसके अनुसार इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके फर्स्ट लॉर्ड की। आपके फर्स्ट लॉर्ड बनते हैं मंगल और आप थोड़े गुस्सैल टाइप के हैं, काफ़ी ज़्यादा आप में गुस्सा है कहीं ना कहीं और आपका वर्क पैलेस जो है, आपका जो प्रोफेशन है उसमें भी आप किसी की सुनते नहीं हैं। आपका डेली का जो रूटीन है उसमें भी कहीं ना कहीं बहुत आप तेज़ी रहती है उसमें। ये देखिए जो एक एग्रेशन रहता है, एक तेज़ी रहती है। आप जो भी जैसे कई बार हम लेट हो जाते हैं तो हम जल्दी करते हैं, तो आपको थोड़ा जल्दबाजी इस तरह की रहती है और कहीं ना कहीं एक्टिव, आप काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते होंगे और आपको जो चेहरा है थोड़ा लालिमा हो सकता है, गोल गोल चेहरा थोड़ा सुंदर सफ़ेद कलर का चेहरा और थोड़ा लालिमा लिए हुए चेहरा हो सकता है आपका। इसके अलावा वृश्चिक लगन वाले हैं वो काफ़ी गुस्सैल टाइप के होते हैं और आप अपने बॉस की ज़्यादा सुनते नहीं हैं और किसी दूसरे की भी इतनी ज़्यादा सुनते नहीं, तो इस प्रकार के कुछ आप में गुण होते हैं। अब आपके फर्स्ट लॉर्ड मंगल, मंगल यहाँ पर आ रहे हैं टेंथ हाउस में, तो टेंथ हाउस में आने की वजह से हो सकता है आपको कुछ जो नेगेटिव रिजल्ट इसके मिलेंगे वो हो सकता है आप अपने बॉस की थोड़ा कम सुनते हो या आपका बॉस के साथ कुछ झगड़ा हो सकता है। इसके अलावा आपको काफ़ी गेन कराएगा फर्स्ट हाउस का लॉर्ड टेंथ हाउस में आने से। आप खुद के जो प्रयास हैं व्यक्ति के, खुद का जो एफर्ट है उससे आपको जो है पैसा अर्जित कर पाएंगे आप और बहुत अच्छा पैसा अर्जित करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको लक का सहारा भी मिलेगा। आपका जो टेंथ लॉर्ड है वो आपका नाइन्थ में है, सूर्य जो है आपके टेंथ लॉर्ड वो आपके नाइन्थ में है, तो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा एक लक का सपोर्ट आपको काफ़ी यहाँ पे मिलने वाला है। इसके बारे में, सूर्य के बारे में हम आगे बात करेंगे। तो मंगल के यहाँ आने से आपको काफ़ी सपोर्ट रहेगा और मंगल मित्र राशि में है, मंगल बहुत उच्च का है इस टाइम, तो काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट मिलने वाले हैं। इसके अलावा सिक्स्थ हाउस से भी आपका संबंध बन रहा है, तो सिक्स्थ हाउस की वजह से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स रह सकती हैं, इतना नेगेटिव नहीं होगा क्योंकि मंगल अपने मित्र की राशि सूर्य में, सूर्य की राशि जो है अपने मित्र की राशि, मंगल अपने मित्र की राशि सिंह में है जो सूर्य की राशि है, और आपके सिक्स्थ हाउस से संबंध बनने की वजह से कुछ थोड़ा बहुत कुछ मुकदमेबाजी जैसा कुछ है, बट मंगल जब भी अपनी मित्र राशि में होंगे तो इस तरह का कुछ देंगे नहीं। तो यहाँ से आपको बिल्कुल जो सिक्स्थ हाउस की जो टेंशन है वो यहाँ से लेनी नहीं, कुछ ज़रूर कमियाँ रह सकती हैं। अगर आपके मेन बर्थ चार्ट में अगर मंगल कमज़ोर हैं या फिर कुछ बैड एस्पेक्ट है उस पर राहु की या शनि की, तो हो सकता है तब तो आपको सिक्स्थ हाउस के जो बैड रिजल्ट हैं वो मिल सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे पॉजिटिव रिजल्ट देने के लिए मंगल आए हुए हैं। यहाँ पर अब बात करते हैं जो आपका नेक्स्ट लॉर्ड है, आपके नेक्स्ट लॉर्ड हैं सेकंड हाउस के, सेकंड हाउस के आपके लॉर्ड हैं गुरु, और गुरु आपके फर्स्ट हाउस में है। तो सेकंड लॉर्ड का फर्स्ट हाउस में आना कहीं ना कहीं आप में बहुत ज़्यादा ये पैसे के प्रति एक जो है पैसे के प्रति थोड़ी इच्छा ज़्यादा रहेगी, और हालांकि आपको पैसे से संतुष्टि नहीं रहेगी, आपको अपने जॉब से भी संतुष्टि नहीं रहेगी, और आपको कहीं ना कहीं मेहनत ज़्यादा करनी पड़ सकती है क्योंकि शनि यहाँ पे हैं और केतु भी यहाँ पे, तो केतु एक इस प्रकार के हैं कि ये जिस घर में होते हैं उस घर से संबंधित आपकी जो सेटिस्फेक्शन है, उन चीज़ों को लेकर आपकी जो सेटिस्फेक्शन है, संतुष्टि है, वो आप में नहीं होगी। तो आपको धन के मामलों में बिल्कुल भी संतुष्टि नहीं होगी। आप कितना भी पैसा अर्जित कर लें बट आपको एक असंतुष्टि मन में ज़रूर रहेगी। आप अपने जॉब से असंतुष्ट रह सकते हैं। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पे तो आपके फिफ्थ लॉर्ड गुरु बनते हैं और फिफ्थ लॉर्ड गुरु बनने की वजह से आपके फर्स्ट हाउस में गुरु आ रहे हैं। बहुत अच्छा प्लेसमेंट है, बहुत अच्छा गोचर का रिजल्ट मिलेगा। आपको अपनी संतान से काफ़ी खुशी मिल सकती है। आपको अपना जो एजुकेशनल लाइन है आपकी, अगर आप कुछ हायर एजुकेशन में कुछ पाना चाहते हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा और आपकी पास्ट लाइफ के अच्छे और बुरे कर्मों के रिजल्ट भी आपको इस टाइम में मिलेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर आपके थर्ड लॉर्ड की। थर्ड लॉर्ड का सेकंड में जाना, थर्ड लॉर्ड का सेकंड में जाना थोड़ा सा सेकंड हाउस की चीज़ों में जो है कम्युनिकेशन का आप यूज़ करें, थर्ड हाउस की चीज़ों को कहीं ना कहीं आप यूज़ करें और आपकी स्पीच जो है वो थोड़ी सी हार्श हो सकती है, थोड़ी हार्श टाइप स्पीच हो सकती है और यानी लोगों को अच्छी ना लगे। इसके अलावा फोर्थ हाउस के लॉर्ड भी आपके शनि बनते हैं। फोर्थ हाउस के लॉर्ड शनि बनने की वजह से यहाँ पर आपको काफ़ी दिक्कतें रह सकती हैं। आपका जो पैसा है वो फोर्थ हाउस यानी कि अपने खुशियों में, अपने जो खुशियाँ हैं हैप्पीनेस को प्राप्त करने में और घर के जो कार्य हैं उनमें पैसा खर्च हो सकता है और आपको पैसे कमाने में काफ़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। तो इस तरह के रिजल्ट यहाँ पर शनि के रहेंगे। आगे चलते हैं और आगे देखते हैं अब आपके सेकंड जो दो नंबर जहाँ लिखा हुआ है यानी सेवन्थ लॉर्ड, आपके सेवन्थ लॉर्ड हैं आपके नाइन्थ हाउस में। तो कहीं ना कहीं ये आपको काफ़ी लकी रहेंगे। आप यहाँ पर सेवन्थ हाउस की जो भी चीज़ें हैं, आप, आपका कोई अगर बिजनेस है तो उसमें आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। और इसके अलावा आप कहीं धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं या फिर कुछ जो चैरिटी वगैरह के कार्य हैं उनसे आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आपका जो लाइफ पार्टनर है उसके लिए भी ये लकी टाइम है। हालांकि आपका जो बारहवां लॉर्ड है वो भी आपका शुक्र बनता है, तो कहीं ना कहीं इस प्रकार का कॉम्बिनेशन बनने से आपको फॉरेन से काफ़ी लाभ होने वाला है या आपका जो लाइफ पार्टनर है उसको फॉरेन से कहीं ना कहीं ज़्यादा लाभ होने की संभावना है। और फॉरेन को भी दर्शा रहा है यहाँ पे, फॉरेन से कुछ कनेक्शन ज़रूर इस टाइम में अगस्त में आपका रह सकता है। इसके अलावा हम आगे बात करें तो आपके एर्थ लॉर्ड, आपके एर्थ लॉर्ड बनते हैं बुध और आपके इलेवेंथ लॉर्ड भी बनते हैं बुध। तो इस तरह का कॉम्बिनेशन होने से एक तो अच्छा भाव है, एक बुरा भाव है। तो आपके अच्छे के रिजल्ट हैं उनमें ज़्यादा वृद्धि होगी। यहाँ पे आपके जो बुध हैं, आपके एर्थ लॉर्ड और आपके इलेवेंथ लॉर्ड, ये आपके नाइन्थ में है। नाइन्थ में होने की वजह से आपको लक का सहारा मिलेगा, बहुत अच्छा लक का सपोर्ट रहेगा और काफ़ी कुछ आप इस समय में अर्जित कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो है टेंथ लॉर्ड, टेंथ लॉर्ड आपके नाइन्थ में होने की वजह से आपको अपने प्रोफेशन में, आपको अपने प्रोफेशन में लक का सहारा बहुत अच्छा मिलेगा और प्रोफेशनल लाइफ में आप लकी रहेंगे। कहीं ना कहीं उच्च पद पे आप जा सकते हैं, आपको पदोन्नति का लाभ मिल सकता है। इस प्रकार के जो रिजल्ट हैं वो टेंथ लॉर्ड के नाइन्थ में होने की वजह से आपको मिल सकते हैं। और यहाँ पे अब कुछ और चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे आपके सबसे पहले बात कर लेते हैं गुरु की। गुरु फर्स्ट हाउस में आ रहे हैं। गुरु फर्स्ट हाउस से आपके फिफ्थ हाउस को देखेंगे, सेवन्थ को देखेंगे और नाइन्थ को देखेंगे। तो सेवन्थ हाउस को जब भी गुरु देखेंगे, सबसे पहले फिफ्थ की बात कर लेते हैं। फिफ्थ हाउस के रिजल्ट आपको बहुत अच्छे देंगे यहाँ पे, और खुद का, खुद का घर भी है, यानी कि खुद की राशि भी है। आपके फिफ्थ हाउस में गुरु की खुद की राशि है, तो उस वजह से आपको फिफ्थ हाउस में बहुत पॉजिटिव करने वाले हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आपको जो है सेकंड, जहाँ पे दो नंबर लिखा हुआ है सेवन्थ हाउस, सेवन्थ हाउस में ये आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे और आपकी जो मैरिज लाइफ है उसमें काफ़ी पॉजिटिविटी, काफ़ी जो है आप में खुशियाँ रहेंगी, अपने पार्टनर के साथ आप बहुत खुश रहेंगे। और कहीं ना कहीं जो बिज़नेस है, बिज़नेस भी आपका इस टाइम अच्छा चलेगा अगर आप में से किसी का बिज़नेस हो तो। गुरु के फर्स्ट हाउस में आने से आप खुद धार्मिक हो जाएंगे। सेवन्थ हाउस पे एस्पेक्ट होने की वजह से आपका जो लाइफ पार्टनर है उसके विचार धार्मिक हो जाएंगे और आप में खुद में कहीं ना कहीं मोटापा बढ़ सकता है और आप जो पेट की बीमारी हैं उनके शिकार हो सकते हैं। इसके अलावा काफ़ी अच्छे रिजल्ट रहेंगे, बट फर्स्ट हाउस में गुरु का आना आपको काफ़ी धार्मिक भी बना देगा। तो अगली बात करते हैं नाइन्थ हाउस को जब भी देखेंगे गुरु, तो यहाँ पर जो यहाँ इस नाइन्थ हाउस के जितने भी बैड रिजल्ट्स हैं वो अच्छे रिजल्ट में परिवर्तित हो जाएंगे। अगर कुछ बैड रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं तो उनका रिजल्ट आपको नेगेटिव नहीं मिलेगा या अच्छा मिलेगा। तो ये काफ़ी बेनिफिट है आपके लिए। फर्स्ट हाउस के गुरु हैं, ये बहुत अच्छे हैं। और उसके बाद बात करते हैं अगले कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह का बन रहा है, जैसे राहु, राहु अष्टम में आ रहे हैं।
अष्टम में राहु आने की वजह से राहु की दृष्टि रहेगी सेकंड हाउस पर। तो सेकंड हाउस पर अगर दृष्टि रहेगी तो यहाँ पे आपको पैसे के मामले में हो सकता है कि दिक्कत हो। मैं पहले भी बोल चुका हूँ, पैसे कमाने में थोड़ा सा आपको समस्या रह सकती है धन अर्जित करने में। वैसे आपके अच्छा कॉम्बिनेशन बन रहा है क्योंकि गुरु जो है वो सेकंड लॉर्ड है और फर्स्ट हाउस में, लेकिन राहु की जो दृष्टि है वो यहाँ अच्छी नहीं मानी जाएगी और केतु भी यहाँ पे हैं, तो एक असंतुष्टि निश्चित रूप से, मेहनत ज़्यादा और पैसा अर्जित होगा कम, इस तरह का रह सकता है। इसके अलावा राहु का अष्टम में जो ट्रांजिट है आठवें भाव में, वो कहीं ना कहीं एक्सीडेंट जैसा जो है कुछ एक्सीडेंट आपके साथ हो सकता है, या फिर आपको जो कमर के निचले हिस्से हैं वहाँ पर आपको कोई बीमारी नहीं है फिर भी आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स रह सकती हैं और आप डॉक्टर के पास जाएं तो भी उनका कोई समाधान नहीं निकलता। कई बार ऐसी बीमारियां राहु देता है, तो निश्चित रूप से आपके जो कमर का निचले कमर से नीचे का जो भाग है वहाँ पर आपको काफ़ी सारी दिक्कत महसूस हो रही होगी इस टाइम में। जब तक राहु यहाँ रहेंगे तब तक आपको ये प्रॉब्लम रहने की संभावना लग रही है। इसके अलावा शुक्र, बुध और सूर्य, इनका जो नाइन्थ हाउस में आना काफ़ी अच्छे रिजल्ट देगा, बहुत शानदार रिजल्ट देने वाला है। मंगल का जो रिजल्ट है आपको वो काफ़ी अच्छा मिलेगा और मंगल का यहाँ पे एस्पेक्ट भी है फोर्थ हाउस पे, तो कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी से आपको कुछ फ़ायदा हो सकता है। आपको एक तो गवर्नमेंट की ओर से भी कुछ लाभ मिल सकता है, या फिर आप जो टेंथ हाउस से अर्जित करेंगे पैसे उनसे आप कुछ प्रॉपर्टी का कुछ कर सकते हैं, या फिर इस तरह का जैसे आप वाहन खरीद लें, इस तरह के कामों में आपको पैसा खर्च हो सकता है। इसके अलावा ओवरऑल अगर देखें तो आपको राहु कुछ प्रॉब्लम्स देगा यहाँ पे अगर नेगेटिव की बात करें, और पैसे से असंतुष्टि यानी पैसा कमाने में दिक्कतें, और बाकी कुछ नेगेटिव इतना नहीं है, बट आपको ओवरऑल जो है राहु के सबसे ख़राब रिजल्ट यहाँ से मिलेंगे और एक्सीडेंट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। अगर आपका राहु ख़राब है तो एक्सीडेंट के चांसेस हैं। इसके अलावा आपकी जो मदर की हेल्थ है, मदर की हेल्थ है, आपके मदर बीमार रह सकते हैं, या फिर राहु जब तक है तब तक आपको जो आपकी मदर हैं, आपकी माँ है, उनको कोई ना कोई तकलीफ़ ज़रूर देता रहेगा। तो इस तरह की चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं। ये इसके रहे फलादेश। और वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे आप अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।